हेलो एब्रिवन कैसे आप लोग आज का दिन है सेप्टेंबर साथ दो हजार उननीस तो चलिए देखते हैं कि आज के दर हिंडू एडिटोरियल में कौन से कौन से टॉपिक है तो यह जो पहला टॉपिक है इस बेस्ट ऑन जो हाल है में रश्या के जो व्लादी वस्तुक जो नहीं पर जो इस्टर एकोनूमी 5 फोरॉम की काणफेंसे वहाँ पे अलग-अलग देस के जो प्रती नि दिन हैं भाग लिया था भारत आतो जो प्राइम मिनस्टर नेन्दर मोदी ने वहां पर भाग लिया तो यहां पर अलग-अलग काफी डिल सांग किया गा है जो नजरी नजर रख रहे है इसको रिखा है इसको हम डिटेल में डिसकस करेंगे देन ये जो नेक्स्ट आर्टिकल है बेस्ट उन जो यूएशे और जो चाइना के जो ट्रेडवार काफी टाइम से यह चल रही उसके लिए जो एक ग्लोबल एकोनोमिक स्लोडाउन होई है तो रॉश्या सोरी यूएसे ने कैसे क कैसे प्रेशर बनाना स्टार्ट कर दिया है चाहिने के और तो इसको डिटेल में यहां पर डिसकस किया गया है तो फ्रम इंटरनेशनल एकोनोमी पॉइंट आफ व्यूव के हिसाब से बहुत ज्यादा इंपोने आर्टिकल है इसको भी हम डिटेल में डिसकस करेंगे दैन य जो आर्टिकल है बेस्ट अन जो होंग कोंग के जो प्रोटेस्ट चल रहे थे पिछले तीन महीनों से एक एक्स्ट्राडिशन वहां पर बिल को लागू कर दिया तो इसको विड्रो कर लिया गया है लेकिन इसके बावजुद भी यहां पर कुछ कुछ प्रोटेस वगरा चल प्राइमेरि हेल्टकेर सिस्टेम के साथ कैसी कैसी सिस्wegen कैसी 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 इंडिया में होती है और उसको जापान ने कैसे रिमुव किया है तो दोनों को comparison करके उस में जो सुझाओ यहाँ पर दिये गये हैं बहुत ही important article है then हर Saturday को एक अनोखा article आता है जो ground zero तो यहाँ पर generally जो भी local problems या किसी जगा की वहाँ के solutions यहाँ पर बहुत ही बड़ा article रहता है काफी important article पढ़ने के लिए तो आप इसको पढ़ सकते हैं इसमें इस बार के जो automobile sector की जो एक downturn हुई है जो लगभग automobile की जो sales थी 2019 में इसकी sales कम होके लगभग आप मान सकते हैं कि 21% तक कम हो गई मतलब अगर मान सकते हैं कि July 2018 में अगर गारियों पूरे इंडिया में मान लिजे 100 गारियों की sales हुई थी तो 2019 में यह कम होके सिफ अब मान सकते हैं कि 79 ही गारी sales हुई है इसके हिसाब से तो यह जो एक गारियों की sales में कमी आई है तो उसके लिए कौनसे कौनसे problems यहां पर face करना पढ़ सकता है इसको explain किया गया है और जो गुरूग्राम में हडियाना के जो ग्लोब एक आटामबर सेक्टर का प्लान्ट है वहां पर कैसे कैसे इनिशेटिव लिए गया है कैसे कैसे problems face कना पता है तो एक case study के साथ यहां पर explain किया गया है इसको भी आप पढ़ सकते हैं तो चलिए पहले article के तरफ चलते हैं जो हाली ही में रश्या में Eastern Economic Forum का जो वहां पर conference वी तो वहां पर भारत के Prime Minister Mr. Narendra Modi ने वहां पर participate के था तो वहां पर उन्होंने इंडिया की जो लूप East Act East Policy के तहत यह बोला गया था कि जो व्लादी बॉस्टग रश्या के जो इंडिया ने वहां पर वन बिलियन डॉलर का एक लाइन ओफ क्रेडिट वहां पर रश्या के लिए स्ञेंक्शन किया है तो यहां पर यह बोला जा रहा है कि व्लादी बॉस्टग जो नाम है इंडियां के लिए काफी एक popular नाम है करने के लिए इंडिया को प्रेशर डाला था उससी टाइम में इंडिया और पाकिस्तन के युद भी हो गया था पाकिस्तन को उसमें कडारी हार मिली थी जिसके वैसे बंगलदेस की जो जो बंगलदेस का फ्रीदम हम मान सकते हैं तो यह उस ताइम में युएक और युएसे ने एक ठ्रेटनि करने के लिए एक जो सी रूट से प्लैन बनाया था तो रॉषिया के जो व्लादी वस्तोक ने उसमें रिटालियाशन करने के लिए फॉर्डफ फेवर ऑफ इंडियांस इंडिया के लिए उन्होंने यह चेतावन यहां पर अपना लिया था तो रॉषिया का जो इंप्रेशन है वैसे भी उन्हों के जो नेटो पॉलिसी के साथ जो वेस्ट के साथ इतनी अच्छी नहीं है जितनी अच्छी उन्हों के इस्टर्ण जो पैसिफिक या एशियन के साथ है तो यह माल सकते इंडिया के लिए ही सोल दिए सिर्ट एकॉनीं फोरम में यहां पे कोनफेंस रख Bulgaria के प्रेस्देंट है व्लादिमीर पूटीन और वहाँ पे जो इंडिया के प्राइमिस्टर नरेंदर पूरी तो वहाँ पे काफी सारे investment कर जाने की बात किया है जो Eastern Siberian और Arctic Pole areas में यहाँ पे काम करने की कोशिश करेगी और यहाँ पे जो इंडिया के अलग-अलग business project वहाँ पे खोला जा सकता है तो यहाँ पे यह जो policy है कि take off point for act far east तो यह वहाँ पे strengthen करने की वहाँ पे बात चल रही है तो यहाँ पे दोनों country के बीच में यहाँ पे जो business launch हुई है काफी सारे economic ties हुई है जो डोनों की bilateral ties को जो 10 billion US dollar से ज़्यादा है इसको यहाँ पे defense relations के साब इसको मजबूत करेगी जो इंडिया मान सकते हैं कि इंडिया की जो defense deal है towards Russia जो यह लगभग सारे 14 billion dollar की है रशिया के इंडिया रशिया से खरीदनी वाली है तो यह आप जानते होंगे तो इसमें 50 अलग अलग अग्रिमेंट्स भी sign किया गया है जो energy exploration और procurement को मजबूत करेगी काफी सारे M.O.S. भी यहाँ पे साइन हुए जो liquid nitrogen gases के supply और जो इंडिया के लिए और वहाँ पे जो एक व्लादी के नहले वहाँ से आके मुंबाई में जॉइन करती थी तो यह जो duration काफी लंबा होता था काफी ज्यादा यहाँ पे time energy और रिसोर्स के खर्चा होती थी तो व्लादी बस तक तो चैनने जो व्यतनाम से होके आएगी तो यह रूट को काफी छोटा कर दी तो उसके लिए यहा मजबूत कर दिया कि जो hydrocarbon और LNG को यहाँ पे प्रोस्पेक किया जाएगा यहाँ पे जो फार इस्ट अफ़ आर्क्टिक है यहाँ पे तो यहाँ पे उसको मजबूत करने के लिए अलाग अलाग और फीड से काफी सारे यहाँ पे energy resources है तो इंडिया की यहाँ पे investment से इंडि energy exploration के लिए काफी काम में आ सकता है और दूसरी बात है कि वहाँ पे जो आर्क्टिक रूट इंडिया को मिल सकता है जो आर्क्टिक रूट पहले एकसेसिबल नहीं थी वहाँ पे बढ़ब बहुत ज्यादा होती तो सी रूट वहाँ पे एकसेसिबल नहीं थी लेकिन ग्लोब तो यहाँ पे यह जो ज्यादा तर European power या post-soviet area के सथ जो conflicts वहाँ पे चल ले थी तो उसके लिए रशिया के लिए भी यह काफी एक strategic partnership है इंडिया के साथ तो इंडियो पेसिफिक कल हम लोग ने जो डिसकस किया था रशिया का जो intention है इंडियो पेसिफिक में अपनी जो position है यह impression है मजबूत करने के लिए तो वहाँ पे उसको बहुत बारे में बात किया गया है तो रशिया के जो फार साइड में इस्टरन साइड में यहाँ पे जो अलग अलग कॉपरेशन है इसमें अलग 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 countries ने भी यहाँ पे participant किये जैसे कि Japan ने कोडिया ने वहाँ पे पेस वहाँ पे मिलेगा और यहां पर यह बोला जा रहा है कि यहां पर जो प्रॉस चाइना की कुछ-कुछ पार्ट जो है वहाँ पर डॉमिनेंस करती है व्लादी बॉस्तक में तो उन लोग यही चाहता है कि इंडियन वहाँ पे आये उन लोगों को इजी लिए माइशन मि सकते हैं कवा पर इंडियन जाकर इंप्रूफ कर सकती है वहाँ पर है तो यहां पर इंडिया की जो नट dovट और इन का ceux थी लिए यहांप assignments यहां पर sign किया है अलग-अलग जो रश्या के पार्ट के साथ जो increasingly polarized world बातब अलग-अलग दुनिया में जो शक्ती अभी बढ़ चुकी है तो उसके हिसाब से इन दोनों की bilateral relationship के लिए काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो चलिए next article के तरफ चलते है next article में जो यहां पर trade war शुडू हो चुकी है यह काफी time से चल रही है जो USA और China के बीच में तो उसके बारे में यहां पर बात क्या गया है तो यहां पर यह बोला जाए रहा है कि जो चाइना और USA के बीच में जो trade war चल रही है यह काफी time से चल रही है और यह जो है economy world economy के लिए बहुत ही खतरनाक बन सकती है वहां पर तो बात ऐसा है कि अउगस्ट बीस जो 2018 यहां पर 2018 mention नहीं किया गया आर्टिकल में तो यहां पर यह बोला जा रहा है कि युएस administration ने जो चाइना के ऊपर 15% टरिफ को यहां पर extend कर दिया है जो चाइना के 300 बिलियन यहां पर उन्होंने एक्स्ट्रा सामान उन लोग चाइना से इंपोर्ट करवाती थी पहले से भी यहां लोग जो 2018 में जो चाइना के जो 500 बिलियन जो युएस डॉलर से इंपोर्ट कर वाती थी यह लग भाप मान सहकते कि 500 बिलियन US dollar के आसपास है, तो इसमें उन्होंने लगा दिया 25% का tariff, मतलब ये जो है, इसके लिए उनलोग को tariff 25% extra देना पड़ेगा, तो इसके बीज से क्या होगा कि definitely चाइना को ज्यादा payment करनी होगी, तो ज्यादा payment करनी के लिए उनलोग को business को बढ़ाने के लिए क्या होगा, कि उ जो 25% का tariff लगाना पड़ेगा, इसके लिए ये जो उसको balance करने के लिए चाइना को उस particular सामान जो commodity का price बढ़ाना पड़ेगा, और मान लिजिए कि अगर suppose कोई भी अगर product जो USA का खुद का product हा, वो अगर 110 dollar का था, चाइना बेशती थी 100 dollar में, वो उसकी quality एची थी तो उसक इसके वाज़े से चाइना ने भी काफी इसको मुल के economy पे काफी असर पड़ता है, तो चाइना भी उसके retaliation में 5000 अलग अलग जो products चाइना USA से import करती है, लेकिन ये total quantity काफी कम है, ये सिफ 75 billion dollar है, जो चाइना USA से import करते हैं, in comparison of 540 billion dollar जो चाइना USA को export करती है, तो चाइना ने भी उसमें लगा दिया है 25% का tariff in retaliation, तो यहाँ पे ये जो tariff लगाया है, चाइना ने majorly लगाया है, यहाँ पे जो agricultural यहाँ पे जो products के उपर और crude oil के उपर यहाँ पे लगाया है, तो यहाँ पे जो है कि चाइना को यहाँ पे world trade organization ने, चाइना ने यहाँ पे जब join किया थ world trade organization 1997 में join के था, तो उसके कुछ rules and regulations होते हैं, उसको धरतकिनात करते हुए, उनको ignore करते हुए यह tariff को increase कर लिया, कि उनके कुछ rules and regulations थे कि आप कभी भी जब अपनी मर्जी है, आप ऐसे कोई भी जो tariff नहीं लगा सकते हैं एक दूसरे country के उपर, लेकिन यहाँ पे जो USA के administration करने की कोशिश करी है, पहले तो USA ने अपना यहाँ पे step लिया, चाइना ने step लिया, तो USA का अभी USA बार-बार चाइना को अपने policy से, अपने aggressive policy से यहाँ पर attack करें, तो पहला attack उनलों को अगर मान सकते हैं, तो intellectual property rights के उपर, जो American companies के हैं, बेजिंग में, तो उसके उपर य चाइना के अपर बहार लोग रगा के रखा है, और यहाँ पे USA ने वहाँ पे एक judge, और जो जूरी के हिसाब से चाइना को indulge करके यह बोला गया है, कि वहाँ पे जो false technology transfer उनलों को वहाँ कर रहा है, जो उनके जो provisions हैं उसके against है, according to the trade act of 1974, तो इसके हिसाब से यह जो एक section 301 USA के जो policy है, उसके हिसाब से USA उनको investigate करी कि जो intellectual property rights USA के company बेजिंग में है, वहाँ पे, क्योंकि आप जानते हैं कि जैसे कि काफी सारे products जो चाइना accessibly बना लेती है, वो उसके अगर कोई भी product हो, suppose iPhone है, iPhone का example दे रहों में, तो iPhone का एक duplicate copy उनलों बढ़ा दे आप पूरे दुनि इसकी selling काफी जादा हो जाती है, जो technology का transfer ये बोता है कि USA हम लोगों से ये चाइना ने चुडाया है, तो इस जो act के तहट जो अगर section 301 के तहट USA अभी investigate करेगी और उसमें अगर चाइना को वहाँ पे guilty पाया गया, तो वहाँ पे trade retaliation के basis पे वहाँ पे उपर sanctions लगा दिया जाएंगे, और ये जो tariff है, ये tariff Chinese जो product है, उनके ओपर काफी यहाँ पर असर परने वाली है, और जो ये section 301 जो actions है, इसके वाए से ये जो बोले है कि WTO rules के खिलाब है, लेकिन USA उसको ध्यान कभी भी दे ही नहीं रही है, तो यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि ये जो system है जो जिसके वाए से USA administration ने जो लिया है, वो जो multilateralism दुनिया की हर जो countries के साथ, जो एक दुसरे का trade relationship है, उसको यहाँ पर खतम करने जैसी कि एक problem आती है, तो WTO ने यहाँ पर जो problems create किये है, problems नहीं, यहाँ पर जो warnings दिये है, USA ने उसको ignore करती चली गई है, और यहाँ पर ये बोला जारा है कि USA के जो secretary of treasury है, वहाँ पर Stephen Moonchey, तो यहाँ पर ये बोला जारा है कि section 3004 के हिसाब से, यहाँ पर omnibus trade और जो competitive के हिसाब से, वहाँ पर उन लोग के साथ action लिया जा सकता है, तो यहाँ पर ये बोला जारा है कि US के trade partners जो है, वो currency manipulating कर रहे है, जो China जो है अपन है कि मान लिजे कि अभी जो Chinese yuan है, एक डॉलर अगर US dollar अगर खरीदना है, तो मान लिजे 7 Chinese yuan वहाँ पर जरूरी होता है, लेकिन चाइना ने ये है, ये कम कर दिया है, मान लिजे कि अगर 8 कर दिया, तो क्या होता है, इसके वेजिसे जो currency manipulation के हिसाब से, वहाँ पर benefit के लिए जो adjustment के लिए international trades को maintain करने के लिए currency का manipulation बार बार चाइना ने ये किया है, तो उनके ओपर एक allegations यहाँ पर लगाया है, तो यहाँ पर जो Donald Trump के administration है, दो अलगला set के issue में, चाइना के जो system के ओपर यहाँ पर उन्होंने actions लिए है, तो यहाँ पर यहाँ ये बोला ज़ थे उसके लिए उनके कुछ यहाँ पर ध्यानी नहीं दिया, और जो भी settlement mechanism था WTO के जो members करना चाहती थी, दोनों देच जो चाइना और USA को मिलाने के लिए तो उनको ये function ही नहीं होने देया, ये उसे ने, तो ये बहुत सो बहुत गलत steps USA अभी ले रही है, मतलब आप बोल स station टे है, उनलोग ने अपनी जो retiring members है, एक body यहाँ पर गथन की है, जिसके वैसे यह dispute settlement mechanism इसको अभी कैसे control किया जाएगा, कैसे system को हाथ में लिया जाएगा, ताकि जो international trade है, international global economic system उसमें slowdown ना हो, क्योंकि यहाँ से बहुत problems face करना पर सकता है, यहाँ तो अगर ये देखा जा ही पड़ा है, तो अगर 2018 में देखा जाए कि 9 मंथ में China और USA के जो trade deficit है, यह लगभग 419 billion का हो गया था, जो USA का और China का trade deficit है, यहाँ पर जो पिछले 2010 से ये 12 प्रतिशत जादा होता था, और यहाँ पर माना जा सकता है कि उसमें से सिफ जो 2018 के पिछले 5 महीने में ही यह था लगभग, 196 लगभग, 200 billion के आसपास, जो 15% जादा था लगभग 2017 के मुकाबले, तो यह जो system यहाँ पर USA कर जा रहे है, तो यह जो trade deficit उसको control में नहीं, लेकिने कामियाब नहीं हो पारी है, यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर जो overall trade deficit है, यहाँ पर जो है उसमें एक जो trade होती थी, इसमें 10% की कमी आई है, मतलब जितना चाइना इंपोर्ट करती थी, जितना चाइना एक्सपोर्ट करती थी, तो इसमें जो यह overall trade है, इसमें 31 billion का यहाँ पर एक decline आया है, जो अगर हम लोग इस graph के मदद से देखेंगे, कि 1990 में अगर देखें कि दोनों के बी चाइना का, अगर मान लिजे, 1990 के बाद से, 1985 में जो चाइना और यह इसे का trade deal स्टार्ट वी, तो धीरे धीर चाइना का जो यह trade deficit यह बढ़ने चालू हो गया, और अगर मान जाएं कि चाइना ने 2001 में, मैंने गलत बोल दिया था, 1997 नहीं, 2001 में चाइना ने World Trade Center को यहाँ पर जॉइन कर लिया था, तो यहाँ पर उसके बाद से, उनके जो policies के हिसाब से, यह trade deficit है, काफी बढ़ चुकी है, तो आप मान सकते हैं कि जो USA export करती है, यह export करती है, कितना कम करती है, लगभग यह 75 million billion से आसपास, और चाइना 540 billion, तो यह देख सकते है, total trade deficit है, 2018 में ही, यह 419 billion का trade deficit USA और चाइना के, जो export-import system में यहाँ पर हो रही है, तो कितना ज़्यादा है, यह आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो यह जो है tariff जो increase कर दिया है, यह USA को जो economy को बुरी तरीके से hurt करेगी, क्योंकि चाइना ने बहुत ही smart mode यहाँ पर लिया है, कि चाइना ने USA के जो agriculture और यहाँ पर crude oil की system जो China depend कर दी थी, USA के अपर उनके उपर tariff लगा दिया है, तो यहाँ पर जो इसके वाज़े से जो Donald Trump administration के यहाँ पर काफी असर पर अगया हो, कि उनके जो major funders होते थे यहाँ पर, यह agriculture और crude oil sector से ही होते थे, तो यहाँ पर जो दुनिया की current tariff होती है, products like यहाँ पर garments हो, toothbrushes हो, footwear हो, toys हो, video games हो, और USA के जो consumer good markets होती इसमें चायना के अच्छा दब-दबा होती थी, उसमें भी उसका effect हो रहा है, तो USA ने यह बोला जा रहा है, कि यह जो है, यह system को अभी बहुत परिशान करने वाली है, यह जो है, तो इसको control करना चाहिए, अभी क यह एक लिस्ट जो है, Christmas के टाइमें, जो Christian countries है, वहाँ पर Christmas के पहले, एक महीने पहले से काफी वहाँ पर selling हो जाती है, तो marketing point of view के हिसाब से business point of view के हिसाब से इन लोग जो काफी concern होते तो इसको at least वहाँ पर control करने के लिए सोतनी चाहिए, नहीं तो उनका जो system के उपर, उन के लिए, तो इसमें जो global economy है, उसको close करके economic slowdown को यहाँ पर control करने के लिए कोशिश करना चाहिए, ताकि 2020 में जो है, यह उसको control करने economy जो है, world economy को maintain किया जासा है, तो यह जो पुरा article लिखा है, विश्वजित धरनिया, नेक जो article हम लोग base करेंगे, जो Hong Kong के जो extradition, जो bill को withdraw कर लिए था, तो यहाँ पर कहानी ऐसी है कि जो Hong Kong में लगभग तीन महेने पहले चाइना ने एक extradition bill यहाँ पर implement किया था, तो उसके हिसाब से यह बोला गया था, कोई भी अगर reporter है Hong Kong की, तो Hong Kong एक semi-autonomy government वहाँ पर चलती है, उन लोग के खुद के currency है, खुद के वहाँ Hong Kong डॉलर करेंसी है, उतके वहाँ पर flags है, semi-autonomy है, अधी autonomy चाइना के हिसाब से वहाँ पर control होती है, तो यह अगर बोला जाए कि वहाँ पर चाइना ने एक extradition bill का implementation किया था, कि कोई भी वियक्ति जो Southern China में Hong Kong आती है, तो वहाँ पर Hong Kong के कोई भी अगर reporter चाइना की किसी भी जो system को अगर record करते हुए पकड़ा गया, जो चाइना के policy के against है, तो वो जो reporter है, उनको वहाँ पर उठा के चाइना के main lane में जो है, उनको वहाँ पर लाके punish किया जाएगा, तो यह जो है इस जो बिल से चाइना की जो population बुरी तरीकी से चेड़ गयी थी, वहाँ पर उन्हों का माफ कीजिए, होंकों की जो total population है मान लीजे 70 लाग, तो लगभग 10 लाग के आसपास के लोग, despite of any profession, सब लोग जो है सडकों पर आ गया थे, उसके लिए बहुत सारे उहाँ पर प्रोटेस्ट हुए, पुलिस ने कंच्रोल करने के लिए टीर गेस या बहुत सारे लोगों क हजार हजार लोगों को वहाँ पर एरेस कर लिया गया था, तो वहाँ पर उन लोग ने काफी डिवांस बढ़ा लिया था, और यह जो है, टेंशन को काफी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गई थी, तो यहाँ पर और इसके वाज़े से बेजिंग में भी उसका एक खाफी फ्लॉल आउट को यहाँ पर प्रोटेस के जरी एफेक्ट ना हो, लेकिन यहाँ पर जो होंकों के जो चीफ एक्जुगिटिफ है केरी लेम, उन्होंने यह बोला जा रहा है कि यह जो है, इसको अभी हटा लिया गया है, काफी डिमांद आ चुकी थी, कि केरी लेम को वहाँ इसको टर्म किया है, वाटर रेवोलिशन के हिसाब से, तो यह काफी उनकी भी एग्रेसिव स्टांस है, तो यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि प्रोटेस्टर्स को यह समझ में नहीं रहे है, उन्हों यह जो कॉंसेप्ट को नहीं मानते हैं कि वन कंट्री, टू सिस्टेम्स के हिसाब से बहुत सारे यहाँ पर प्रोब्लेम्स हुई है, तो यह जो बिल है काफी, इन्फेमस बिल को यहाँ बहुत बुरी तरीके से पुरी दुनिया में यह चर्चा में आ गई है, और इसमें जो है केरी लेम को काफी यहाँ पर गरिहना यहाँ पर दिया गया है, तो अगर मान सके हम लोग यह जो है प्रेसिडेंट जिंपिंग इससे भी काफी परेशान है तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो होंग को के एक जो लुजदिंग पॉलिसी है यह पॉलिसी जो है स्पेशल स्टेटस होंग को 2047 तक दिया गया थो तो होंग कोंग का एक हिस्ट्री के अंदर थी फिर 1941 से लगे 1945 तक होंग कंग जापान के रूल के अंदर थी चार सल तक फिर 1945 से लेके 1997 तक लगभग आप मान जिए कि पचास साल जो है होंग को फिर से बिर्टीश रूल के अंदर चली गे तिन एक जुलाइं 1997 को यह चाइना के साथ पार्टर्शिप में आ ग जो है बिर्टीश के अंदर रहने के वाद उनकी जो आइडियोजी उनकी जो सिस्टेम बिर्टीश टाइप की ही हो चुकी थी जो चाइना के सिस्टेम उन लोग नहीं मानते थे और अगर बात करेंगे कि कुछ-कुछ अलग जो है टाइवान जैसे कि टाइवान में भी एक जो है चाइना का एक दखल अंदाज ही है हम लोग यह नहीं बोल सकती कि टाइवान जो है कंप्लीटी एक इंडिपेंडेंस कंट्री है चाइना से तो यह जो दर है यह चाइना को सता रहे कि उन लोग भी इंडिपेंडेंस के लिए फिर से वाइलेशन ना कर दे या जो प्र प्रब्लेमेटिक यहां पर होने वाले हैं तो अगर देखा जाए तो यह जो एक कोहेशिप लीडर्सीप मेंटेन करनी चाहिए थे यह अभी मेंटेन करना एक बहुत ही बड़ी चैलेंज हो चुके हैं वहां पर और वहां पर जो बिजनेस बात करें एकोनमी बात करें एन्वर रेटिंग्स दी है यह डबल ए प्लस से लेके यह कम होके ए डबल ए तक हो चेकी है जो एक फाइनेशियल बाफर सिटी होंकों को माना रहता था ऐशिया का यहां पर लेडिंग फाइनेशियल हब माना जाता है तो यह काफी problems में आ गई है, एक जो वहाँ पर economy financial capital यह down में आ गई है, काफी सारे protest, काफी सारे airport टक वहाँ पर protest होनी चली तो वहाँ पर जो error lines भी वहाँ पर banned हो गए थे, वहाँ पर चल नहीं रही थी, तो काफी ज़्यादा एक global trade जो USA और चाइना के बीच में चली है, उसक policy यहाँ पर काम नहीं कर पारी है, जो चाइना की economic, technological, strategic dominance को maintain करने के लिए, तो होंग कॉंग एक उसका best example है, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर important cruise है, political dimension और उसको approach में लेके जाने के लिए, यह काफी problematic होती है, तो यहाँ पर जो current discontent है, उसको immediately challenge में लाके उसको control में लाना च चाहिए, ताकि यह जो economic policy है, यहाँ पर यह एक overall intentance के हिसाब से, उसको serve क्या जा सके, तो आज के हमारे the Hindu editorial में बस इतना ही, अगर आप लोग को हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा है, इसको please like कर दीजे, subscribe कर दीजे और share कर दीजे, हम एक बिल्कुल ही नए YouTube channel है, तो आज शाम को देखना मत भूलियागा, हमारा जो study rise का current affairs, और आशा करते हैं, आप लोग उसको भी उतना ही प्यार देंगे, जितना प्यार आप the Hindu editorial को देते हैं, तो आज के लिए बस इतना ही, कल रभी बार है, कल हम ला रहे हैं, जो पूरे हफ़ते का जो सबसे important current affairs है, उसको MCCQ format में discuss करने की बारी है, तो आज के लिए बस इतना ही, take care, thank you and joy hind.